वै सेग जी उस जमिन की सिचाई कैसे होती थी अवे ना है कि यह कोई पूछने वाली बात है तेरे अब्बू के अब्बू का जो बांस था ना जिस खेत में सिचाई करनी होती थी उस बांस को लेकर उस खेत में खड़े हो जाते थे अब बादल में लगा दिया हो गई अने खेत की सिचाई कर रहे थे। हूं। बाधल में ऐसा बास-फसा एसा बास-फसा कि भाजीजान अकीन ना करो एक महीने थक निकलाई नहीं। और इत्ती बारिश हुई इत्ती बारिश हुई कि सारे गाउं में दो-दोगज-पानी हो गया। मिया फिर क्या हुआ हुआ क्या गाउं के लोग भूके मरने लगे तब तुम दोनों के अब्बू के अब्बू हमारे अब्बू के अब्बू के पास आए अच्छा और रोने लगे पैर पकड़ लिए फिर मिया हमारे अब्बू के अब्बू से कहने लगे मालेक, मालेक, अब तो खाने के लिए कुछ भी नहीं है, बच्चे भूके मर रहे हैं, हाँ, हमारी मदद करो, रहम करो मालेक हमारे उपर, कुछ खाने के लिए नहीं है, बच्चे भूके मर जाएंगे, जीवित नहीं रहेंगे हम लोग, आप हमें अनाज उधार दे दो, हम आ और आज तक ना तो पैसे दिये और ना ही वो वापस किया अगर तुमको हमारी बात जूटी लग रही है तो भाई तुम दोनों 100,00 रुपे दे दो हमें और अगर ये बात सच है सच मान रहे हो तो पांच-पांच कुंटल गेहूं बैठते दे दो पांच-पांच कुंटल गेह और सुन ले कहानी बहुत सौखे तुझे कहानी सुनने का लुटवा दिया ना अवे मुझे ये थोड़ी मारूम था कि हम उल्टे फस जाएंगे भाई जान अपना हिसाब बाद में करना पहले मुझे बताओ 100,00 रुपे दोगे अनाज दोगे वह आगर मिया वेक काम करें सो सोर पे दे दी और अना तो मेहा पढ़ेगा तो फिलिए ठीक है ठीक है ठीक है लाओ जैशन करो तो तुमारे तो बहुत याद है अच्छा जी अच्छा जी तो गीत भी ऐसा ही होगा ना गीत सुनाना पड़ेगा आपने ना गीत तो मैं सुना दूंगा पर जो माहुल चल लाई सी माहुल का गीत सुना दू ना वोही होगा जो आपने सास्त्रीनेगर में सुनाया था अच्छा अच्छा वोही होगा ठीक है तो लो वोही वाला गीत सुन लो सुना दो चलो दिखाए लामे दिदिया में चल रही रेल जूत हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाए लामे मेरे साथ आदमिक कुनवा है तू पूछ लजा के कलवा है मेरे साथ आदमिक कुनवा है तू पूछ लजा के कलवा है पुलहड में रंदराई खीर जूत हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाए लामे दिदिया में चल रही रेल जूट हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाला में एक भैस बिटोरा चड़ रही और कटिया सेवा कर रही वकि कट्रा काड़े धार जूट हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाला में दिदिया में चल रही रेल जूट हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाला में एक हाती हो का भरे रहो और छोटा ठाड़ो देख रहो वा में उटने मारो घूट जूट हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाला में दिदिया में चल रही रेल जूट हम नाय बोले नाय मानो चलो दिखाला में सेख जी सेख जी आप यहां बैठे हो मैं कब से आपको डूट रहा हूँ अरे जहीर मिया क्यों परेशान हो रहे हो बात बताओ क्या बात है सेख जी गाओं में एक सहरी बाबु आये है और वो अंग्रे जी बोल रहे है अंग्रेजी तो हमारे गाउं में कोई नहीं जानता आपके सिवा अच्छा सारे गाउं वाले तो मैं ढूंड रहे हैं कि सहरी बाबू की बात सेख चिल्ली ही समझ सकते हैं अब जल्दी चलो मेरे साथ ठेक है जी चलो अबूंटर हो फ्रावार यो एवी सीडी क्या हुआ इसने आपको चांटा क्यों मारा अरे कुछ नहीं नहीं सेख जी आपको बताना पड़ेगा नहीं बताओ क्या हुआ अरे क्या बात है भाईजान कुछ भी नहीं है बस जराची बात है अरे ये कह रहा था कि जब आप इतने पढ़े लिखे हो तो गाउं में क्या कर रहे हो बस इसी बात पर गुश्टा हो गया और चांटा मार कर चलेगा ये नहीं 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 सेख जी हम आपको सेहनी जाने देंगे खुदा कसम तुम सेहनी जाओगे अरे भाईजान हम कहा जा रहे हैं हमने मना कर दिया ना अच्छा भाईजान चलते हैं खुदा हाफिज खुदा हाफिज, भाईजान वै सेहनी मिया सेहन वीज़ एक बात हमारी समझ मैंनी आरी बताओ मिया बताओगे भी भाई मिया तु मकीन नहीं करोगे खुदा खसम कई दिन से इत्ता दिमाग खराब है इत्ता दिमाग खराब है बै क्या बता हूं अच्छा जी हा मिया कहो बै मैं नू सोच रहा था एक दिर चार भाई पर लेटा बै जैसा मास्टर की घरवाली को मास्टर नहीं कहते हैं बै दुमें तो पता ही हूं और वकील की वकिल नी कहते हैं ठीक और भेड लाक्टर की भरवाली को डाक्टर नी कहते हैं हूं तो मिया मैं यू सोच रहा था पत्ते रहा है क्टांकय की घरवाली को जो ख़एंगे अब इसमें सोचने वाली क्या बात मली सीदी सी बात है